Hello everyone, welcome back my channel. मैं शेयर की हूँ अमेज़न के स्मार्ट एंड लेटेस्ट प्रोडक्ट्स आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे और सभी प्रोडक्ट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहाँ से आप इनको डायरेक्ट परचेज़ कर सकते हैं और इनके प्राइजेस भी चेक कर सकते हैं। आई होप आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आएगी। तो सबसे पहले मैं शेयर की हूँ किचन हैंगिंग वेस्ट बीन है, जिसको आप किचन कैबिनेट में डोर के साथ में लगा सकते हैं, बाथरूम में लगा सकते हैं, सिंक के पास में आप कहीं भी इसको लगा सकते हैं। नेक्स्ट है मिनी प्लास्टिक ज्वेलरी बॉक्स है, जिसमें आपको मिरर मिल जाएगा और इसमें अलग अलग कंपार्टमेंट आपको मिल जाएंगे रिंग के लिए, इयरिंग के लिए और चैन वगैरह रखने के लिए भी। तो इसमें आप अपनी ज्वेलरी को ऑर्गेनाइज करके रख सकते हो और इतना ये छोटू सा है ना कि इसको आप पर्स में, अपने हैंडबैग में कहीं भी कैरी करके ईजिली ले जा सकते हैं। ये है टेडी टूथब्रश होल्डर है, प्लास्टिक का, बहुत ही क्यूट सा ये आपको मिल जाएगा अलग अलग कलर में, जिसमें आप किचन में, बाथरूम में मेकअप ब्रश वगैरह ऑर्गेनाइज करके रखना है, कुछ भी आप किसी भी यूज़ के लिए इसको ले सकते हैं। एंड ये है क्रिंकल कट नाइफ़ मिल रहा है, जिसमें आप इस तरीके से इसको वेजिटेबल्स, सलाद वगैरह काटना है, आलू वगैरह कट करने हैं ना, तो आप इस तरह से कट कर सकते हो। बहुत ही अच्छा लगता है, इसको आप अलग अलग तरीके से कट ले कर सकते हैं। एंड ये है स्टेकेबल वार्डरोब ऑर्गेनाइज़र मिल रहा है, मटेरियल इसका प्लास्टिक का है, आपको वाइट में और कलरफुल मतलब कलर में भी मिल जाएगा, वाइट में भी मिल जाएगा। तो इसमें आप अपने क्लो क्लोथ्स वगैरह को ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। एक के ऊपर एक आप लगा के इसको ड्रॉर की तरह यूज़ कर सकते हैं। फ्रूट्स, वेजिटेबल्स किचन में यूज़ कर सकते हैं, टेबल के ऊपर आप फाइल वगैरह भी ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। ये है ड्रॉर स्टोरेज बॉक्स मिल रहा है, ये इसमें भी आपको अलग अलग कलर मिल जाएंगे, बहुत ही क्यूट सा ये भी है। और ये वाला प्रोडक्ट भी, इसमें आप मेकअप ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं, स्टेशनरी वगैरह भी रख सकते हैं। डेस्कटॉप के ऊपर में आप इसको, उसमें कोई भी सामान होल्ड करके रख सकते हैं। ये भी बहुत ही खूबसूरत सा प्रोडक्ट है। इसमें two layer, three layer and four layer में ये अवेलेबल है। एंड ये है कोकोनट स्क्रैपर मिल रहा है, जो कि स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है, नॉन स्टिकी पैड इसमें नीचे में दिया हुआ है, जिससे कि ये स्टिक नहीं होता, मतलब स्लिप नहीं होता है। और फिर इसमें आप इस तरीके से कोकोनट को निकाल सकते हैं, स्क्रैप कर सकते हैं। तो मतलब बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट है ये अभी तो। एंड नेक्स्ट है डेस्कटॉप ऑर्गेनाइज़र मिल रहा है ये, जिसमें आप अपना मेकअप का सामान रख सकते हैं या फिर इसको ज्वेलरी, वो ज्वेलरी वगैरह भी रख सकते हैं, कटलरी होल्डर बना सकते हैं, स्टेशनरी का सामान रख सकते हैं, बच्चों की पढ़ाई वगैरह के टाइम पे टेबल के ऊपर में आप रख सकते हैं। एंड ये है एक्सपेंडेबल डिश ड्राइंग रैक मिल रहा है, जो कि स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है। ये अलग अलग सिंक के साइज मतलब लंबाई के हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें आप कोई भी चीज़ वॉश करके ड्रेन होने के लिए रख सकते हैं। बर्तन वगैरह अगर आप वॉश करते हैं तो उसको भी ड्रेनिंग के लिए रख सकते हैं। वॉल माउंटेड टूथब्रश होल्डर मिल रहा है, जिसमें आप इस तरीके से टूथब्रश के साथ साथ में और भी सारा सामान है, टूथपेस्ट है, फेस वॉश वगैरह सभी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। इसमें आपको एक ड्रॉर मिल जाएगा जिसमें आप अपना ज़रूरी सामान भी रख सकते हैं। एंड ये है प्लास्टिक ड्रेनर मिल रहा है, प्लास्टिक का बना हुआ है, डबल लेयर बास्केट में ये है, जिसमें आप फ्रूट्स वेजिटेबल्स कुछ भी वॉश करके इस तरह से रख सकते हैं।
और इसमें आप इस तरह से कोई भी चीज़ को ड्रेन कर सकते हैं। रोटेटिंग है ये। शू रैक मिल जा रहा है, जिग जॉग टाइप का ये मिल जा रहा है आपको, जिसमें आप दोनों साइड से इसमें शूज़, स्लीपर वगैरह सभी चीज़ें ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। इसमें आपको हुक मिल जाएगा, कोई भी प्लास्टिक वगैरह हुक करके रखना है, अम्ब्रेला वगैरह रखना है तो उसके लिए भी आपको इस यहाँ पे इसमें स्पेस मिलेगा। तो काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट है ये वाला भी, और सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहाँ से आप इनको चेक कर सकते हैं। मल्टीपर्पज़ कॉर्नर सेल्फ मिल रहा है, जिसको आप कॉर्नर में लगा के इसमें यूज़ कर सकते हैं। अपना ज़रूरी सामान, जो भी बाथरूम से रिलेटेड सामान है, फेस वॉश वगैरह है, सभी चीज़ों को आप यहाँ पे शैम्पू सबको रख सकते हैं। इसमें आपको फोर हुक मिल जाएगा, वहाँ पे आप कुछ भी चीज़ हुक कर सकते हैं। किचन में भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। एंड ये है फोर लेयर स्टोरेज रैक मिल रहा है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग मटेरियल का बना हुआ है। इसमें ब्लैक एंड वाइट दो कलर में ये अवेलेबल है, जिसका यूज़ आप अपने किचन में कर सकते हैं। इसको इस तरीके से आप होल्ड करके मतलब सेट कर सकते हैं और इसको ज़रूरत नहीं होने पर ना फोल्ड भी करके कहीं भी इजीली स्टोर कर सकते हैं। इस पर भारी से भारी सामान भी आप स्टोर करके रख सकते हैं। किचन में काफ़ी बढ़िया से ये प्रोडक्ट है ये वाला। ट्रांसपेरेंट वॉल प्रोटेक्टर मिल जा रहा है, जिसको आप इस तरीके से वॉल के ऊपर में या फिर वार्डरोब के ऊपर में कहीं भी लगा सकते हैं, किचन में लगा सकते हैं, जिससे कि ऑयल वगैरह जो होता है ना उससे टाइल्स गंदी नहीं होती हैं। एंड ये है किचन वॉल प्रोटेक्टर मिल रहा है, जो कि स्टेनलेस स्टील का ये है, फोल्डेबल सील्ड है, जिस जिसको आप इस तरीके से गैस ओवन के साथ में लगा के कुकिंग के टाइम पे यूज़ कर सकते हैं और बाद में इसको क्लीन कर सकते हैं। स्पाइस बॉटल ऑर्गेनाइज़र रैक मिल रहा है, जो कि व्हील डिज़ाइन में बना हुआ है। एटीन बॉटल का ये सेट आपको यहाँ पे इसमें मिल जाएगा, जिसमें आप अलग अलग तरीके के मसाले जो होते हैं ना किचन से रिलेटेड, खड़े मसाले हैं, पिसे हुए मसाले, सभी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करके इसमें रख सकते हैं। व्हील डिज़ाइन में बहुत ही बढ़िया सा ये खूबसूरत सा प्रोडक्ट है ये। फिर उसके बाद है स्टैकेबल कबर्ड मिल रहा है, जिसमें आप स्टोरेज की तरह से इसको यूज़ कर सकते हैं। किचन स्टोरेज हो या फिर क्लोथ्स वगैरह रखने, बच्चों के टॉयज़ हैं, बुक्स हैं, कोई भी सामान आप इसमें स्टोर करके रख सकते हैं। स्पंज डिश होल्डर मिल रहा है, जिसको आप सिंक के साइड में लगा के, सिंक में लगा के इस तरीके से स्टिकी होता है, इसको लगा के स्पंज वगैरह रख सकते हैं। कोई भी चीज़ यहाँ पे आप होल्ड करके इसमें रख सकते हैं। एंड नेक्स्ट है मल्टीपर्पज़ स्टोरेज ट्रॉली, जो कि स्क्वायर शेप में मिल रही है। यहाँ पे ब्लैक कलर में ये है। इसमें आपको अलग अलग लेयर बास्केट में मिल जाएगा, जैसे कि थ्री फोर फाइव बास्केट में ये अवेलेबल है। इसको आप किचन में यूज़ कर सकते हैं। इसमें फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और किचन के कंटेनर जो हैं, पाउचेस हैं, उन सभी चीज़ों को यहाँ पे स्टोर करके आप रख सकते हैं। रोटेटिंग है ये। उसके अलावा आप लिविंग एरिया में बुक्स वगैरह रखना है, न्यूज़पेपर रखना है और भी स्टोरेज की तरह यूज़ कर सकते हैं, या फिर किचन के काउंटर टॉप पे आप इसमें स्पाइसेस के जो बॉटल वगैरह होती हैं उनको स्टोर करके रख सकते हैं। और ये है सेरेमिक का सर्विंग प्लेटर मिल जा रहा है, जो कि लीफ डिज़ाइन में बना हुआ है। इसमें आपको वुडन का ट्रे मिलेगा। ये भी काफ़ी खूबसूरत सा प्रोडक्ट है। इसमें आप स्नैक्स वगैरह करके या फिर ड्राई फ्रूट्स करके टेबल पे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा प्रिंट इसमें आपको अवेलेबल मिल जाएगा।
कॉस्मेटिक ऑर्गेनाइज़र मिल रहा है, प्लास्टिक का ये मटेरियल इसका प्लास्टिक का है। इसमें आप अपना कॉस्मेटिक का सारा सामान एक साथ ऑर्गेनाइज करके यहाँ पे रख सकते हैं और इसमें आपको दो ड्रॉर मिलेगा जिसमें कि आप इसमें अपना जो भी ज़रूरी सामान है वो भी रख सकते हैं इसमें। नेक्स्ट है किचन सिंक स्ट्रेनर बास्केट है, ये भी मटेरियल इसका प्लास्टिक का है। किचन के कॉर्नर सिंक में मतलब लगा के आप इसमें सामान को रख सकते हैं, जैसे कि जूठन वगैरह होता है या फिर स्पंज को होल्ड करके रख सकते हैं। फ्रूट्स वेजिटेबल्स कुछ वॉश करते हैं तो उसको ड्रेन होने के लिए यहाँ पे रख सकते हैं, या फिर सब्जी जब काटते हैं ना तो उसके जो छिलके वगैरह होते हैं तो उसको भी आप यहाँ पे रख सकते हैं। कुछ भी आप इसमें स्टोर करके रख सकते हैं। एंड ये है क्लोजेट हैंगिंग ऑर्गेनाइज़र है जो कि रोटेटिंग है, मतलब 360 डिग्री रोटेट होता है। इसमें आपको फोर हुक मिल जाएगा जिसमें आप टाई बेल्ट हैंड बैग वगैरह भी आप रख सकते हैं अपने वार्डरोब में करके। इस कुछ भी चीज़ आप यहाँ पे ऑर्गेनाइज करके इसमें रख सकते हैं। ये हैंगिंग है और अगर आप कुछ मतलब जैसे स्लीपर वगैरह वॉश करते हैं तो उसको भी ड्राई होने के लिए इसमें लगा के रख सकते हैं। सेरेमिक का एग सेपरेटर मिल जा रहा है, बहुत ही क्यूट सा ही आपको एग सेपरेटर मिल जाएगा। फिर उसके बाद है स्टिकी हैंडल मिल रहा है, जैसे कि विंडो वगैरह पे स्लाइडिंग पे हैंडल नहीं रहता है तो आप इस हैंडल का यूज़ कर सकते हैं। मटेरियल्स का भी प्लास्टिक का है, इसको इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। फ्रिज के ऊपर में लगा सकते हैं या फिर कोई वार्डरोब वगैरह पे जैसे हैंडल नहीं है तो वहाँ भी आप इसको लगा सकते हैं। एंड ये है double sided window cleaning brush है जो कि मैग्नेटिक है। इसको आप अंदर की साइड से जब साफ़ करेंगे विंडो को तो ये बाहर की साइड से भी साफ़ हो जाएगा, दोनों साइड से ये विंडो को क्लीन करता है। एंड ये है सेल्फ स्क्वीज मिनी मोप मिल रहा है जो कि छोटी मोटी जगह को क्लीन करने के लिए बहुत ही बढ़िया सा ये प्रोडक्ट है। मिरर वगैरह क्लीन करना है, कुछ भी आप इससे क्लीनिंग का काम कर सकते हैं। एंड ये है rotating double layer bottle organiser मिल रहा है किचन के लिए। मैसी किचन को आप इसमें ऑर्गेनाइजर में रख सकते हैं। इसमें जो भी किचन के बॉटल वगैरह हैं, सॉस के, स्पाइसेस के, मसाले वगैरह के बॉटल हैं, उनको यहाँ पे और आप ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये वीडियो यूज़फुल लगे, पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हम फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।